पिंगना हर्ता श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा मामी जी पुत्र गडेश प्रणाम मामी जी घडेश आप कुशल तो है ना मामी जी हाँ पुत्र, किन्तो तुम यहाँ युद समाप्थ हो गया क्या? अंधाकासुर समझोते के लिए मान गया है अत्तम, अत्य अत्तम अपने अभिमान के लिए युद करवा कर पूछते हो क्या युद समाप्थ हो गया? दीदी? जहां जेश्ठा अलक्षमी का वास है, वहां देवी लक्षमी का वास नहीं हो सकता विजित्र है ये परिवर्तन? प्रणाम दीदी मुझे डेखकर चौक क्यों गई लक्षमी? तो मैं क्या लगा था? जिकोंने में पड़ी रेकर कष्ट वोपने की अभिकारी हों? नहीं दीदी, वो मैं… जेश्ठा मौसी, मैं जानता था, आपका सौंदर ये अद्भूत है गणेश दीदी की मिध्य प्रशंचा क्यों कर रहा है? वो तह मैं जानती हूँ, जेश्ठा हूँ मैं, हर द्रिष्टी से स्रेष्ठ हूँ क्या हुआ, तुमारे मुख पर ये संचय का भाव क्यों है? मौसी, आप सर्वता उचित कह रही हैं, किन्तु… ये क्या कर रहा है, गणेश? किन्तु, किन्तु क्या? मौसी, पार्खी द्रिष्टी है मेरी, मैं तो आपकी सुन्दर्टा से परिचित हूँ, किन्तु उसे प्रमानित करने के लिए, आपको मामी जी के साथ खड़ा होना होगा तभी तो उचित तुलना हो सकेगी ना? अचित है, इसमें किस बात का संकोच? अशौज सित्ती में जेश्टा के साथ खड़ा होना? गणेश करना क्या चा रहा है? नहीं, दीदी क्या हुआ? क्या तुम अब मेरे साथ खड़ी भी नहीं हो सकती? वो बात नहीं है, दीदी मैं तुमसे बड़ी हूँ, फिर भी सब को छिन लेती हो तुम मुझसे बैकॉंट ले लिया, तो अब आताल पर भी अपना अधिगार स्टाप करने आई हो तुम? नहीं दीदी, मेरा असा कोई आश्रे नहीं है, विश्वास कीजे मुझ पर, मैं स्वायम यहाँ अपनी इच्छा से नहीं आई हूँ मेरी युक्तिकार ये कर रही है, जेश्ठा मौसी के आचाने से माता लक्षमी का यहाँ पर रहना कठिन होता जा रहा है शुप संकेत मिल रहे हैं, हमारी शक्तियां बढ़ रही है तम से कही अधिक सुन्दर और शर्ष्ठू में पाताल को उचित दिशा दिखाने में कही अधिक सक्षम हो ये, ये जेश्ठा यहाँ कैसे आ गई, अब मैं क्या करूँ मामी जी, जहाँ जेश्ठा मौसी है, वहाँ आप नहीं रह सकती क्योंकि जहाँ वो है, वहाँ अशौच है, और जहाँ अशौच है, वहाँ आप कैसे रह सकती हैं इसलिए ये ही एक मात्रुपाय था, जिससे आप यहाँ से बाहर भी जा सकें और अंदका सुर को दिए आपके वर्दान की मर्यादा भी भंगना हो धन्यवाद पुत्र गणेश, उत्तम युक्ती है ये नहीं दीदी, ये क्या कर रही है आप, आप तो जानती है कि जहाँ अशौच है, मैं वहाँ नहीं रह सकती अच्चा, तो यही उचित है नहीं दीदी, ये उचित नहीं है आप इस प्रकार यहां आकर मुझे निश्कासित नहीं कर सकती बैकुंट तो पूर्वसे ही तुमारा ही है लक्ष्मी, तो बाताल पर मेरी अधिकार को स्विकार करने में तुम्हें इतना कश्च क्यों हो रहा है इसी प्रकार तुम भविश्य में बैकुंट भी पहुच गई और वहां अपना अधिकार जताने लगी तो नहीं नहीं मैं पाताल छोड़कर नहीं जाऊंगी मुझे पाताल में ही रहना होगा नहीं आऊंगी मैं बैकुंट पाताल में ही रहूंगी और वैसे भी मेरे स्वामी रशीद शब यहीं है मेरा आवास है पाताल दीदी आप चाहती है तो मैं चली जाती हूं प्रणाम जे श्ठामोसी अब मैं भी चलता हूं लुको तुम ने बताया नहीं के कौन ज्यादा सुन्दर है पाताल से जाते हुए तो मामी जी है अतियंत सुन्दर लग रही है किन्तु आप तो पाताल में आते हुए अद्विती ये सुन्दर लग रही है मौसी पाताल के अनुरूप ही है आपका सौन्दर ये तो फीक है मौसी आप यहां स्थित हो ये मैं चलता हूं प्रणाम जेव सेनब अधिकुमार कार्ति के गरो सामना तुहुंड के प्रचंड पालो का लज हुई हुई हँ हुई हु noise झब हुई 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 कि मामी जी समभालिए स्वयम को क्या हुआ आपको पुत्र यही मेरी विवश्था है कि मैं अशौच के समीब स्वस्त नहीं रह सकती मामी जी मैं हूना आपके साथ मैं आपको बाहर ले जाओंगा शीक्र मुझे बाहर ले चलो पुत्र आईए मेरी साथ चलिए मुझी तकाल आपको यहां से ले जाना होगा मामी जी क्योंकि सभी देवगंड श्री की शक्ती के बिना निर्बल पड़ते जा रहे हैं एके प्र मुझे सकती के बाहर उय हा ले जाना आपके प्रमटändernे जाओंगा कुअ ओपWest okay अधा हुआ हएख अधा हुआ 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 तेरा वच्छ पुना फ्रभावी हो रहा है तावधान देवराज भी रहा है उतत हो है प्रित्यू को प्रित्यू को प्राप्त होगे तुम प्रित्यू को हुआ मेरे शक्तिया है आएए मामी जी अब हम कुछ इक्षणों में बाहर निकलने वाले हैं इन देवसेनिकों में उर्चा का संचार कैसे हो रहा है कैसे संभव है ये देवदाओं का सामर्द लोट कैसे रहा है ये दिवकवज भी शक्ति शाली होता जा रहा है और ये आसुरी विश्व अपनी शक्ति घो रहा है बस मामी जी बाहर निकलने वाली ही हैं माता लक्ष्वे की माता लक्ष्मी की प्रतम पूल जिविक नाता गनेश की माता लक्ष्मी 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 की लक्ष्मी और थाथ श्री किन्तु कैसे मेरा भवन श्रीवीर हो गया बाता अंदकासुर मैं यहां से जा रही हूँ और तुम्हारे लिए अलक्ष्मी छोड़ कर जा रही है नहीं माता आप मुझे छोड़ कर नहीं जा सकती माता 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 अलक्ष्मी अब देखता हूँ असुर इस युद्ध में कैसे विजय पाते हैं दुख तो इस बात काहिर स्वामी कि जगत कल्यान के साथ महादेद और आदिशक्ती के सैयोग में हमारा साथ भी नियत है अन्यत हम मुझे भी आपसे विलग होना होगा कि अन्यत है प्रिये मैं अभी भी आपसे क्रोधित हूँ स्वामी मेरे इतने आग्रह करने के बाद भी आप महादेव को मनाने नहीं गए और इतना सब कुछ घड़ गया फिर भी आपने मुझसे शमा नहीं मांगी आपको मनाने के लिए मैं शदबार्ग शमा मांगने के लिए प्रस्तोत हूँ आपर धांगनी है मेरी शुरी है शक्ती है मेरी आपसे ही पूर्णता प्राप्ट करता हूँ मैं मुझे ख्षमा कर दीजिए बस और कुछ कहकर मुझे लज्जित मत कीजिए स्वामी गनेश की बुद्धी की युक्ती से ही मेरा भासे बाहराना संभग हो सका इतना अंदकार कैसे उत्पन हुआ यहाँ यह यह कौन है यह बुलिया गौन है तू कौन हूँ मैं मैं कौन हूँ मैं लग्षमी की बड़ी बेन हो चली गई है वो यहाँ से अब बाताल मेरा है लक्षमी को यहाँ लाने का दुस्तास कैसे किया तुमने मुझे अपने निकट रखने के लिए कठोर नियमों का पालन करना अनिवार है पुत्र यदि मुझे रखने में अशौच हुआ तो मैं उसी क्षान लॉड़ डाऊंगी अशौब अशौब यह बुळिया तुम्हारा निरनाय तो मैं बात में करूंगा प्रिवियो ताहरा तो रे बेवियो ताहरा थुम्हारे मेरे वीर यो दापरास्त हो रहे हैं अन्सुर गुरूँ समय आ गया है अब मुझे अपना कारे करना होगा श्री और शुक्ता दोनों ही पुना लौट आये हैं हमारे पास देवराजेंद्र असो अन्सुर जीवित कैसे होगे है बड़ल अफ हुआ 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 है हुआ हुआ है अम्रित असुरों को पुरह जीवित करने के लिए शुक्रा जार अम्रित संजीनी विद्या का प्रयोग कर रहे हैं अम्रित असुरों की सेना कड़ी करती शक्तियों का प्रयोग सोच समझ कर करना चाहिए किसी भी प्रकार से इनका दुरुप योग स्वयम को हानी पहुचा सकता है अम्रित अश्वार कर दो चाहिए